සූරාමේරය මජ්ජපම්මා ඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। බුද්ධං।
और ये जो गोवर्धन है, गोवर्धन का सबसे पहले ये देखना चाहिए कि गोवर्धन मिलता कहाँ पर है। आप अगर अच्छी तरह से ध्यान दोगे तो गोवर्धन पर्वत है एक, और गोवर गोवर्धन पर्वत से शब्द बना है गोवर्धन। तो उस गोवर्धन पर्वत के आसपास आप जाएंगे तो मथुरा शहर पड़ता है, एक वन पड़ता है जिसको वंदना वन बोलते हैं, वंदन वन। तो जो मथुरा है, सिटी है, वो यूनिवर्सिटी है, वो बौद्धों की यूनिवर्सिटी है। <clears throat> वहां धम्म सिखाया जाता है। कोई नागवंशी है, कोई काला नाग है, यानी कोई काला व्यक्ति है जो नाग है, वो वहां पर धम्म सिखाता है, वो वहां का गुरु है। ये जो गोवर्धन जो बोलते हैं, जिसको आज काउडंग केक में यानी कि विष्ठा में मल में हम लेके आए, गोबर गाय जिसको बोलते हैं, पहले तो ये समझें कि गौ से गाय नहीं बनती। पाली के अंदर धेनु बोलते हैं उसको, पुराने समय में धेनु बोला करते थे। और गौ के जितने भी शब्द हैं वो गौतम के व्यवहार से, गौतम के करेक्टर से और गौतम बुद्ध के नाम से, यानी गौतम का जो एब्रीविएशन है वो गौ है। तो गौ धूली हो गई, या गौ चरिया हो गई, या गौ वर्धन हो गया, या गौ धम्म हो गया, या गौ वर्धन हो गया। तो इसका मतलब है गौतम का धम्म वर्धन, यानी गौतम ज्ञान जो धम्म दिया है उसको वर्धन करना है, उसको बढ़ाना है, इसको गोवर्धन बोलते हैं। तो वहां ये जो कहते हैं कि गोपियां हैं, वो गोपियां नहीं हैं, दरअसल वो वो लोग हैं जो गौतम के धम्म को सीखते हैं। और वहां जो सिखाया जाता है वो योग सिखाया जाता है, योग। तो कोई काला व्यक्ति है जिसको कन्हैया बोलते हैं, कृष्ण बोलते हैं, किशन बोलते हैं, जो वहां सिखाता है, तो वो क्या सिखाता है? वो गौ पालक सिखाता है, यानी गौतम के धम्म का पालन सिखाता है, जिसको गोपी या गोपा बोलते हैं, <clears throat> वो सिखाता है। और उनको योग सिखाता है। योग, योग का मतलब पाली में एक धम्मपद में आया हुआ है, योग का मतलब है अच्छी बातों का, अच्छे व्यवहार को योग करना, जोड़ना, तो योग सिखाता है। ये, ये योग नहीं है आज के समय जो आप हाथ पैरों को टेढ़ा मेढ़ा करते हैं, हाथ पैरों की एक्सरसाइज करते हैं, उसको योगा नहीं बोलते, उसको हाथ पैरों की एक्सरसाइज या कसरत बोलते हैं, या उनका अभ्यास बोलते हैं, या उसके कोई और नाम हो सकते हैं, पर योग नहीं है। योग माने जोड़ना होता है, हम हाथ पैरों का जोड़ना नहीं सीखते वहां पर।
तो योग सिखाते थे अच्छी बातों का जोड़ना। <clears throat> योगक्षेम करके एक शब्द आता है जो एलआईसी वालों ने लिया हुआ है, जिसको पाली में योगक्षेम बोला हुआ है। वो योगक्षेम भी पाली का शब्द है, यानी कि उन बातों को सबको जोड़ना जो बातें क्षमा के लोगों को शांति, क्योंकि उसमें खेम माने पूरी तरह से जो वो सहनशीलता होती है उसको बोलते हैं। तो सहनशीलता सिखाता है जोड़ना हमको, वो सारी सारी प्रैक्टिस जो बुद्ध के बाद जो गौतम धम्म वर्धन करने के लिए होती है। जो पर्वत है जिसको गोवर्धन पर्वत के नाम से बोला जाता है, उसको कोई उठा नहीं सकता, ये बात सब जानते हैं। पर उसको उठाने का मतलब यह है कि उस पर वो काम कराया गया है कि जिससे उसका स्थान ऊंचा उठा है। तो वहां पे कोई धेनु नहीं पालता था, कोई गाय, कोई गाय नहीं पालता था, जिसको आज गाय बोलते हैं, गाय उस समय ना नाम नहीं था, क्योंकि वहां पानी नहीं है, वहां पर खाना नहीं है, और कौन मूर्ख होगा जो ऊपर चढ़ेगा, अपनी गाय को वहां बांधेगा धूप में या ठंड में, जो सबसे ज्यादा पहाड़ पर धूप ठंड लगेगी, <clears throat> उसको पानी लेके जाएगा ऊपर, फिर ऊपर चारा लेके जाएगा, कौन पालेगा वहां? तो वहां गाय नहीं पलती थी। पर वो धम्म सीखने वाले लोगों के लिए एकांत और बहुत सुरक्षित पहाड़ था, जहां वो सब एकांत में जाते थे और सुरक्षित होकर धम्म को सीखा करते थे, ध्यान साधना तप और vipassana करते थे। और वो वहीं रहते थे जहां खुदाई के अंदर सारी बुद्ध की मंदिर, बुद्ध की स्टैचू और सारी चीज मिली है जो वहां म्यूजियम में मथुरा की में रखी हुई है। उसका नाम भी मथुरा है, यानी महाथेरा, जहां थेर या महाथेर रहा करते थे, वो नाम भी उसका मथुरा है। और जो वन है उसको वंदन वन बोलते हैं, जहां पे वंदना करते थे, स्तुति करते थे और उस वंदन में रहते थे। तो वो जो पर्वत है जिसको गोवर्धन पर्वत बोलते हैं, वो गोवर्धन पर्वत है, गौतम के धम्म को बढ़ाने वाला पर्वत, उसका यही उपयोग है। उसकी मान्यता नहीं गई कहीं, लोग उसकी मान्यता आज भी मानते हैं। उस पर्वत में कुछ नहीं है, लोग परिक्रमा करके आते हैं। पहले चारिका किया करते थे भिक्षु वगैरह, उसी के जो लोगों को आदत पड़ी हुई है, क्योंकि जब वो चारिका करते थे तो लोग उनको खाना दे देते थे, तो लोग आज उसकी चारिका करके आते हैं, चक्रमण करके आते हैं उस पर्वत का। मान्यता नहीं बदली। वो जो वहां जितनी भी चीजें थी, जितने भी उनके चिन्ह थे, मंदिर थे, लोगों का जाना वहां बरकरार रहा, इसलिए वो लोगों ने अपनी मोहर लगा दी। और कन्है से कृष्ण से वो कृष्ण हो गया, कृष्ण कन्हैया हो गया, और वो काला नाग ही रहा। नाग की कहानी, वासुदेव जो नाग है वो हमारा राजा है, उसकी कहानी आज भी वहां चलती है। वहां योग सिखाया जाता है, वहां गोपा है, वहां गोपियां हैं, इसका मतलब है गौतम धम्म के पालक हैं, पालन करने वाली हैं। सारी चीजें वहीं हूबहू हैं, और जब जमीन खोदते हैं तो बुद्ध निकलते हैं। तो गौ, जो गोवर्धन है, जो फेस्टिवल है, वो उसी क्षेत्र का है। और आज के समय उसको ये कह दिया कि गौ माने गाय होती है, और गाय के गोबर से एक बुद्ध की आकृति लोग बनाते हैं। अगर आप उसको पढ़ें, जो सुने, वो जो क्या बोलते हैं, तो उसमें अर्थ जो निकलता है वो पाली के अर्थ निकलते हैं। तेरी के दारी मारूं लो लोकटी, तो दारी मारूं लोकटी, दारी जो होता है वो दारी का जो बोलते हैं वो वहां महिला को बोलते हैं, और लोकटी माने होता है लोक यानी शरीर, यानी कि तेरे शरीर के जितने भी रोग हैं उनको दूर करूं। इस तरह का वो लोकगीत है जो बदल दिया गया है। आज भी अगर वो लोकगीत सुनेंगे तो बुद्ध की भाषा बोलता है, और वो जो बनाते हैं वहां पर वो बुद्ध का ही आकृति बनाते हैं, और बुद्ध के ही उसमें बाल लगाते हैं जो वो सर पे फोए से लगाते हैं, और सारी चीजें वही हैं, बदला कुछ नहीं है, सिर्फ आपको चश्मा बदलना है। चश्मा बदलेंगे तो आपका गोवर्धन गोवर्धन हो जाएगा, गौतम वर्धन हो जाएगा। चश्मा नहीं बदलेंगे तो वो गोबर ही रहेगा। वैसे भी हम किसी भी जो एनिमल है, जानवर है, उसके मल को गोबर नहीं बोलते, क्योंकि गोबर का मतलब होता है गौतम वरंग। गौ माने गौतम और वर माने श्रेष्ठ। जैसे मान्यवर बोलते हैं, मान्यवर माने माना हुआ श्रेष्ठ, वैसे ही गौवरंग यानी गौतम जो सबसे श्रेष्ठ है, तो उसको गोबर नाम दिया गया और उसको विष्ठा से मल से बोला गया। हम भैंस का, भैंस जो करती है उसको भी गोबर बोलते हैं। जब गाय से गोबर बना है तो भैंस से, भैंस से बनना चाहिए भोवर, पर हम भोवर नहीं बोलते। जो घोड़ा बना है तो घोड़े से गोबर बनना चाहिए, जो बकरी है तो बकरी से बक, बर्बर बनना चाहिए, पर ऐसा नहीं बनता। सारी चीजों को ही गोबर कहते हैं और गोबर नाम उसका रख दिया क्योंकि गौतम वरंग को डाउन करना था। गौतम के श्रेष्ठ धर्म को टट्टी से कंपैरिजन करके, जानवर की टट्टी से कंपैरिजन करके उसको नीचे लाया गया। पर गौतम वरंग का जो मतलब होता है, वरंग का मतलब श्रेष्ठ होता है। जैसे स्वयंवर में जो महिला है वो अपने पति को चुना करती थी तो स्वयंवर बोला करते थे, यानी खुद ही वर माने श्रेष्ठ को चुनना। तो आज भी जो दूल्हा आता है उसको हम वर बोलते हैं। वर माने ये श्रेष्ठ हमने अपनी लड़की के लिए चुना है, श्रेष्ठ हो गया, तो वर माने श्रेष्ठ होता है। ये बातें बहुत सरल हैं और इन बातों को सीखने के लिए कोई किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप मनन करिए, बैठिए, ध्यान लगाइए, आपको एक एक कड़ी खुलती चली जाएगी। पर अगर आप मन में दुश्मनी रखेंगे किसी और समुदाय के प्रति और अपनी बातें नहीं सीखेंगे तो फिर आपका मन ही खाली नहीं होगा, तो आप कभी भी सही सोच भी नहीं पाएंगे। इसलिए आज तक हम नहीं सोच पाए क्योंकि हमको दुश्मन दुश्मन ज्यादा सिखाया गया और अपनी बातें कम सिखाई गई। तो गोत ये जो गोवर्धन मनाते हैं, याद वही है, पर सिस्टम सारा बदल चुका है। अभी भिक्खु दोबारा से आए, धम्म दोबारा से इकट्ठा हो, सब लोग इकट्ठे हों, फिर वही आ जाएगा। और नहीं सारे इकट्ठे होंगे तो सारे मारे जाएंगे।
खेल सारा इकट्ठा होने का है। इकट्ठे होंगे तो हर चीज वापस आ जाएगी, और अगर इकट्ठे नहीं होंगे तो जो है हमारे पास वो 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 भी चला जाएगा। चाहे कोई कितना फन्ने खा हो, चाहे कोई कितना नॉलेज वाला हो, चाहे कोई कितना बुद्धिमान हो, चाहे कोई कितना बड़ा अफसर हो, चाहे कोई कितना बड़ा पैसे वाला हो, चाहे कोई कितना ही बड़ा आदमी हो या कितना ही छोटा हो, सब मारे जाएंगे अगर इकट्ठे नहीं होंगे, और इकट्ठे होंगे तो सारे बच जाएंगे। ये प्राकृतिक फिलॉसफी है। पहले इसलिए सारे मारे गए क्योंकि इकट्ठे नहीं हुए, बच इसलिए गए क्योंकि जितने भी महापुरुष आए उन्होंने सबको इकट्ठा करने की कोशिश की, पर उनकी बात नहीं मानते हम। सारे महापुरुष कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, हम महापुरुष को अलग अलग कर देते हैं। बुद्ध अलग, Ambedkar अलग, कबीर अलग, रविदास अलग, ज्योतिबा फूले अलग, जाति वाला अलग, सरकारी नौकरी वाला अलग, गांव वाला अलग, किसान वाला अलग, ये वाला अलग, वो वाला अलग, सब गाल गोपाल है। इसलिए हमारी मौत निश्चित है। अगर हम जीतेंगे तो इकट्ठे होकर जीतेंगे, यही समण संघ कहता है। मेरी बात से अगर किसी को ठेस लगी हो तो मैं संघ से माफी चाहता हूं। संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे, संघ मुझे माफ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि। किसी वक्तव्य से, मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई हानि हुई हो या कोई परेशानी हुई हो तो मैं उससे और संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। जय बिरसा, जय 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 पेरियार।